Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मुफ्त में मिल सके। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम आर लाख एक सौ पचास एम जी टेबलेट का फुल रिव्यू करेंगे। अग, हम इसके डोज, साइड इफ़ेक्ट और यूज़ तीनों चीज़ों पे चर्चा करेंगे। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ जाके लाइक कर दें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि सामने आपको ये वाइट कलर का कागज़ का कार्टन दिख रहा है जो कि आर लाख एक सौ पचास एम जी का इसमें टैबलेट है। और Company पे गौर करेंगे, देखिए ये Company Alidac Fortiza company का है और ये <clears throat> देखिए इस तरह के एल्युमिनियम स्ट्रिप में आता है। टेन या पंद्रह टेबलेट का एक स्ट्रिप होता है। और इसके कंपोजिशन पे नज़र डालेंगे, इसका जो कंपोजिशन है देखिए ये इसका जो कंपोजिशन है रेनिटिडिन टेब, टेबलेट रेने, Ranitidine Hydrochloride इसमें 150 mg मिला हुआ है और ये शेड्यूल एच ड्रग के अंतर्गत आता है। और इसकी प्राइस की बात करें तो ये काफ़ी सस्ता है और गैस के टेबलेट में ये काफ़ी सस्ता और हल्की गैस की दवा इसको मानी जाती है। चलिए इसके यूज़ के बारे में जानते हैं। देखिए आर लाख का जो उपयोग है यानी कि लाभ है, देखिए रेनिटिडिन का प्रयोग निम्न बीमारियों के इलाज में किया जाता है, जैसे कि अम्लता हो तब भी आर लाख टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, सीने में जलन हो तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, आंत्र यानी कि आंतों में अल्सर हो तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, या आ, पेट के अल्सर में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि अम्लता, सीने में जलन, आंत में अल्सर, पेट के अल्सर के लिए ये बेहतरीन इलाज है और ये बहुत ही सस्ती और अच्छी गैस की टैबलेट है मान लीजिए। और अक्सर आप देखते होंगे कि आ, ये जो कि आर लाख टेबलेट है या एसिलाक है या जिंटेक है, आप देखते होंगे कि डॉक्टर लोग जब दवा देते हैं तो साथ में इसको भी जोड़ते हैं। आप आ, देख के ये सोचते होंगे कि आखिर हर दवा के साथ इस टैबलेट को क्यों जोड़ा जाता है। तो इस वीडियो वीडियो में आपका मैं ये डाउट क्लियर कर दूंगा कि इस टैबलेट को क्यों दिया जाता है। देखिए कभी भी कोई भी दवा दिया जाता है, जैसे कि एंटीबायोटिक हुआ या फिर कोई स्टेरॉइड हुआ, तो उनके खाने से बहुत लोगों को पेट में एसिडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है या सीलन, सीने में जलन की प्रॉब्लम हो जाती है या पेट में दर्द की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये सब प्रॉब्लम गैस की वजह से होती है, जो कि स्टेरॉइड, हैवी स्टेरॉइड होता है या हैवी एंटीबायोटिक होता है, उसके खाने से बहुत से लोगों को गैस बनने लगता है। तो उन कंडीशन में डॉक्टर लोग इस आर लाख या एसी लाख या जिनटेक जो टेबलेट आता है हर दवा के साथ जोड़ते हैं। बुखार की दवा लीजिए तब भी उसमें जोड़ेंगे, या फिर खांसी की दवा लीजिए तब भी जोड़ेंगे, या मान लीजिए कि कोई एलर्जी आपको है, कोई स्किन से संबंधित एलर्जी है, उसमें भी ये एसिलाक या जिनटेक टेबलेट जोड़ते हैं, क्योंकि ये सस्ता होता है, साथ में चलाने से मरीज को गैस की प्रॉब्लम नहीं होती और मरीज को ना ही गैस से कोई दिक्कत होता है, और सस्ता होने से मरीज़ को कॉस्टली भी नहीं पड़ता, मरीज़ को आसानी से दे दिया जाता है, मरीज़ अपना ये यूज़ करता है और गैस और एसिडिटी यानी कि पेट दर्द से बचा रहता है। तो इसलिए डॉक्टर लोग इसको हर दवा के साथ जोड़ते हैं। और इसके डोज के बारे में हम जानेंगे। देखिए इसका डोज जो है एक सौ पचास एम जी टेबलेट का एक एक गोली सुबह शाम है। अगर बच्चों में देना चाह रहे हैं तो पाँच साल का अगर बच्चा है तो उसको हाफ गोली दिन भर में दो बार दे सकते हैं। और खाना खाने के बाद खाना है इसको, या खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं सादे पानी से। अब हम जानेंगे कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। आर लाख के नुकसान यानी कि दुष्प्रभाव एंड या साइड इफ़ेक्ट। देखिए इसके आर लाख यानी कि रेनिटिडिन जो फार्मूला है उसके यूज़ करने से आ, कई बार मरीज़ों पे देखा गया कि उनको थकान के एहसास होता है या उन्हीं दी उनीदापन में महसूस करते हैं, या सिर दर्द महसूस करते हैं, या कब्ज की शिकायत हो जाती है, या दस्त की शिकायत होती है, या मांसपेशियों में दर्द। तो इस तरह के साइड इफेक्ट होते हैं आर लाख एक सौ पचास एम जी के यूज़ करने पे। या शरीर पे एलर्जी की भी शिकायत हो सकती है, लाल लाल चकत्ते उभर आ जाते हैं। बहुत से लोगों को यह फार्मूला सूट नहीं करता तो उन्हें लाल लाल चकत्ते या खुजली स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह के प्रॉब्लम होते हैं, इसके साइड इफेक्ट हैं जो कि 100 परसेंट में पंचानवे परसेंट ये सेफ ड्रग है, सिर्फ पाँच परसेंट लोगों पे इस तरह के साइड इफेक्ट दिखते हैं। और इसको ईजिली कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, गरीब हो या अमीर हो, आ, हो कम से कम पंद्रह या बीस रुपये में आपको पंद्रह टेबलेट का एक स्ट्रिप मिल जाएगा और ईजिली ये किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पे आसानी से मिल जाता है। आ, आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें। और कोई भी समस्या हो तो अपनी एज के साथ अपनी समस्या हमारे कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।